हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे mashroom ki sabji. इस mashroom ki sabji एक बार आपने खा ली ना तो आप चिकन और मटन का स्वाद भी भूल जाओगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं दो पैकेट मशरूम। तो एक पैकेट में 200 ग्राम आता है, तो मैंने टोटल 400 ग्राम मशरूम लिए हैं। मशरूम को एक थाली में पलट लिया है। अब इसे हमें अच्छी तरह से वॉश करना है। तो एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसमें सारे मशरूम को ऐड कर देंगे और इसमें डाल देंगे पानी, और पानी से अच्छी तरह से हाथों से इसे धोएंगे क्योंकि इसके ऊपर कभी-कभी बहुत सी मिट्टी लगी होती है। तो इसे अच्छी तरह से हाथों से रगड़ते हुए हमें वॉश कर लेना है और कम से कम दो से तीन पानी में वॉश करना है। तो मैं अभी आपके सामने एक पानी से वॉश कर रही हूँ और वॉश बेसिन में मैं दो से तीन पानी में इसे वॉश करके ले आती हूँ। तो हमने अच्छे से रगड़ लिया है और अब इसे हम वॉश कर लिया। तो देखिए मैंने दो से तीन और ये एकदम सफ़ेद हो गए हैं। अब हमें मशरूम को ना कट कर लेना है। तो आप अपने इच्छा के अनुसार छोटे या बड़े कट कर सकते हो। मैं इसे दो भाग कर रही हूँ और जो बड़े पीस होंगे उसको मैं चार भागों में करूँगी। तो ये छोटे पीस को मैंने दो भागों में किया और बड़े जो पीस मैंने पहले काटे थे उसे मैं दो भागों में कट करूँगी। तो जितने बड़े मशरूम होगा ना, सब्जी देखने में आपको पूरी नॉनवेज जैसी दिखेगी। तो जो बड़े-बड़े हैं इसे आप दो भागों में कट कर लीजिए। तो mashroom ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड, इसे एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिए। तो हमने सारे मशरूम को कट कर लिया, इसे हम एक थाली में ले लेंगे। तो हमने एक थाली में ले लिया। अब गैस की तरफ, तो हमने गैस पे चढ़ाया एक तवा और तवे में हम डालेंगे दो चम्मच अक्खी धनिया और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें एक चम्मच जीरा और दोनों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। तो हम जो मसाले यूज़ करेंगे वो घर के। तो आज जो हम mashroom ki sabji बनाने वाले हैं इसके लिए हम कोई भी पैकेट वाला मसाला यूज़ नहीं करेंगे। अब मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, चार से पाँच लौंग, आठ से दस काली मिर्च, आधा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है, चार तीन से चार हरी इलायची और एक बड़ी इलायची लिया है। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेना है। ये अच्छे से भुना गए हैं और ठंडे हो चुके हैं। इसका हमें पाउडर बना लेना है। तो छोटे वाले मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे और इसका पाउडर बनाकर तैयार कर ले। तो तैयार है आपका घर में गरम मसाला या मशरूम मसाला। इसे हम साइड में रखते हैं और एक बड़ा वाला जार लेते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हरी धनिया, तीन हरी मिर्ची और दो टमाटर लिए हैं। अगर आप प्याज और लहसुन खाते हो तो इसी समय एक प्याज और चार से पाँच लहसुन ऐड कर दीजिए। दो टमाटर को हम कट करके इसमें ऐड कर दिए हैं। आधा इंच अदरक के टुकड़े को बारीक करके ऐड कर दिया है और तीन से चार मैंने कश्मीरी मिर्ची ली है। इससे जो हमारी सब्जी है उसको कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच तिल लेना है और चार से पाँच काजू लेना है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एकदम स्मूथली पेस्ट बना लेना है। तो हमने एकदम स्मूथली पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं फिर से गैस पर और रखा है हमने कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल। तो तेल की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तेल गर्म हो चुका है, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और तीन से चार तेज़पत्ता डालेंगे। जीरा अच्छे से क्रैकल होने देंगे और जब ये जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तब इसमें हमने जो मसाला पीस के रखा था इसे हम ऐड कर देंगे। तो हमने मसाले को तेल में ऐड कर दिया है और अब इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से भूनना है फ्रेंड। तो अब मसाले को हम अच्छे से भून रहे हैं। तो याद रखिए, अगर मसाला जितना अच्छा भुना जाएगा आपकी सब्जी में टेस्ट उतना ही बढ़िया आएगा। तो मसाला अच्छे से पक रहा है। अब इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच हल्दी। तो आप यहाँ चाहो तो लाल मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने एक अलग से मसाला बनाया है तो इसमें हम हल्दी के अलावा कोई भी पाउडर मसाले नहीं ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और ढककर मसाले को पका लेंगे। तो हम थाली से ढक देते हैं और तीन से दो से तीन मिनट तक इसे पका लेना है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हम थाली हटा लेते हैं। तो देखिए मसालों में से जो पानी है वो अच्छी तरह से जल चुका है और तेल सेपरेट हो चुका है। मतलब मसाला देखिए कितने अच्छी तरह से भुना गया है। तो मसाला अच्छे से ही भुनिएगा और मसाला जो हमने पहले डाला था उससे कम हो गया और तेल ऊपर ही ऊपर सेपरेट हो गया है। और अब हम इस स्टेज पर डालेंगे इसमें मटर। तो मैं आज जो बना रही हूँ वो मटर मशरूम बना रही हूँ, आप केवल मशरूम भी बना सकते हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे मशरूम। तो मशरूम में बहुत पानी होता है तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ। तो अच्छी तरह से मशरूम को भूनना होता है। तो मशरूम को अच्छी तरह से एक से दो मिनट के लिए ज़रूर भूनिए मसालों के साथ। तो एकदम जो मसाले हमने भुने थे वो पूरी तरह से मशरूम में कोट हो गए हैं। और अब इसे हमें ढककर अच्छी तरह से पकने देना है कम से कम दो से तीन मिनट। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अब हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए कितना पानी आया। हमने कोई पानी ऐड नहीं किया था, लेकिन जो मशरूम होता है उसमें खूब पानी होता है। तो ये अच्छी तरह से पानी छोड़ दिया है, रिलीज़ कर दिया है। और अब हम डालेंगे इसमें हमने जो पीसा था ना मसाला पाउडर वाला, वो ऐड करेंगे। तो वो हम दो बड़े चम्मच ऐड करेंगे क्योंकि इसमें हमने धनिया वगैरह सब पीसा था। तो अच्छे से मिक्स दे देंगे।
ताकि ये इस तरह से ऊपर से जो मसाला पीस कर या भून कर डालते हैं ना, उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा औसम आता है। और अब जो मिक्सी में हमने मसाला पीसा था उसमें हम आधी कटोरी पानी को अच्छे से घोल कर डाल दिए हैं। तो आप ग्रेवी की थिकनेस अपने अनुसार रखिए, आपको कम या ज़्यादा चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो आप देख सकते हैं सब्जी में कलर कितना अच्छा आया है। तो बस इसे अच्छे से मिक्स दे देते हैं और इसे हमें अच्छी तरह से पकाना भी है। तो चारों तरफ जो मसाले लगे हैं इसे हम सब्जियों में मिक्स कर दिए हैं। अब ढककर हम इसे कम से कम तीन मिनट से चार मिनट तक पकाएंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो लीजिए तैयार है चिकन मटन को भी फेल करने वाली हमारी mashroom ki sabji. एक बार ऐसे सब्जी बनाएंगे ना तो बार-बार ऐसे ही बना।